मैं और वशी शेखावत सुकदेव सिंगोगामेडी की बेटी और आज यहाँ सब एकटे होए हैं क्योंकि मेरे जो पापा है सुकदेव सिंगोगामेडी उनकी गोली मार कर हत्या कर दी गई है गदारो दुवारा और मेरे पापा ने पहले भी प्रशासन को बहुत बार कहा था कि मुझे सुरक्षा दी जाए क्योंकि मुझे बहुत धमकिया आ रही है पाकिस्तान से और भी कई देशों से और जैसे पंजाब पुलिस हैं उन्होंने भी बहुत बार कहा था राजस्थान की प्रिशासन को और सबी को कि इन्हें सुरक्षा दी जाए लेकिन कोई ने भी नहीं दी और इसी काफला आज हम सब देख सकते हैं और जैसे की मेरे पापा के बहुत सारे जैसे सपने हैं जो कि मैं पूरे प्रियास करूंगी पूरे करने के लिए और उन्होंने हमेशा मुझे एक बेटे की तरह ही समझा है मतलब बेटा ही बोलते थे और ऐसे बोलते थे तुम मेरी बेटी नहीं हो मैं बेटा ही मानता हूँ और हमेशा तुम्हें अगर मैं नहीं रहूं तो मेरी जगा हमेशा काम करना है और जैसे वो दिन राथ हमेशा सर्व समाज के लिए खड़े रहते थे अब उनकी जगा मेरी मम्मा वैसे तो बहुत खड़ी ही रहती है और वैसे भी वो बहुत से अंशील है और खड़ी ही रहेंगी लेकिन मैं भी यह कह रही हूं कि जहां मेरे माताओं भेनों को और मेरे दादों साथ दादीसाओं को अगर कोई को मेरे जरूरत पड़े तो मैं रात को भी वहाँ खड़ी मिलूंगी और परिवार जैसे सुरक्षित रहें अब इन्होंने जैसे पुलिस इदर चारों तरफ देख सकते हैं पुलिस ही पुलिस है लेकिन तब इन्होंने कोई भी सुरक्षा नहीं दी गई हमें लाइक मेरे पापा को भी कोई भी सुरक्षा नहीं परदान की गई और इसी का फलाज मैं आइ तब तक नहीं नहीं पता है और जो मेरी ममा थी वो भी जैपुर चली गई थी और मुझे कल पता चला था वो बस हमेशा यही कहते थे कि राजनीति में हमेशा तुम्हें आगी रहना है और मैं यह सपना पूरी तरह से पूरा करूंगी और मेरा एक ही गोल है जो की है पॉल्टिक्स अब मैं भी उन्हीं की जगा राजनीती में आऊंगी जैसे मेरे पापा करनी से ना हो या सर्व समाज हो या फिर भादरा की राजनीती हो विधान सबाचेत्र की राजनीती हो मैं हर एक चीज में अब आगे ही रह होता है उनके साथ भी हमेशा मेरे पापा खड़े रहे हैं तो मैं भी हमेशा खड़ी रहूंगी चाहिए वो कोई भी समाज हो और जैसे कि श्री राष्टी राजपुद कर्णी से ना है इसको आगे बढ़ाएंगे हम जैसे कि हमेशा से चलती आ रही है मेरे पापा के दुआर आप मेरी मम्मा और मैं दोनों चलाएंगे इसे